Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं syrma sgs technology के बारे में। करंटली हम डेली चार्ट पर हैं और हमारे मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स व्यू जानना है तो आप हमारा Telegram chennal ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें मेरा आईडी भी मेंशन है, यहाँ से आप मुझे मैसेज कर सकते हो। ठीक है, सिंपली टैप करोगे तो चैट बॉक्स ओपन हो जाएगा। साथ में यहाँ पर आपको डेली लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे, short term long term stock suggestions मिल जाएंगे, तो ये जाकर डेफिनेटली आप वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। बाकी अगर हम फिलहाल करंट लेवल पर देखेंगे अभी स्टॉक को, मैंने आपको बहुत क्लियरली पहले भी कहा था कि इस रेंज के अंदर ये साइडवेज होने वाला है, तो जब तक इसका ब्रेकआउट आपको नहीं मिलता है प्रॉपर रेंज का, तब तक के लिए बाइंग के लिए मत प्लान करेगा। और अगर सेफ ट्रेडिंग करते हो तो ट्राई करो कि इसके ब्रेकआउट के बाद आप बाइंग के लिए प्लान करें। फिलहाल लास्ट दो दिन में अगर हम देखें तो बहुत अच्छा बाइंग आया है, इसीलिए शायद इसको लेकर तीन चार कमेंट्स आए हैं अभी। और सेम चीज़ है, लास्ट दो दिन में काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिया है, आज खुद बारह परसेंट से ऊपर है और कल भी सेम आठ दस परसेंट का मोमेंटम था। मैंने आपको बहुत क्लियरली कहा था कि अगर बाइंग करना है रिस्की ट्रेडर्स को तो इस बॉटम के आसपास कोई पॉजिटिव साइन देखकर बाय कर सकते हो। यहाँ पर ब्रेकडाउन दिखाया, अगले दिन डायरेक्टली ब्रेकआउट किया है। तो अगर किसी ने बाइंग की है इस, अ, सपोर्ट के आसपास तो प्रॉफिट होगा, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ कि इस टाइप के साइडवेज रेंज में कभी भी बाइंग करना चाहिए। मैंने आपको पहले भी कहा है, अभी भी सेम चीज़ रिपीट करूंगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि बीस परसेंट का बाइंग आ गया तो हम अपना एनालिसिस बदल दें या वहाँ पर हम चेंज हो जाएं। हमारा एनालिसिस अभी भी सेम है। मैं एक चीज़ आपको रिपीट कर दूंगा यहाँ पर, पहले भी जो मैंने कहा हुआ है, ये जो मोमेंटम आया था इसको देख लो, ठीक है, और इस टाइप के आप बहुत सारे स्टॉक्स को उठा के देख लेना। ये जो मोमेंटम है इसके बाद कंटिन्यूशन बहुत कम मिल पाता है, ठीक है, क्योंकि ये न्यूज़ बेस्ड मोमेंटम है सबसे पहला। सेकंड ये है कि जितना मोमेंटम ये दे जाता है दो तीन दिन के अंदर, फिर लोग उसको चेज करना स्टार्ट करते हैं और वो वहां से ब्रेकआउट करके मोमेंटम दे नहीं पाता है, ठीक है, क्योंकि इस टाइप से नॉर्मली ब्रेकआउट नहीं दिखते हैं। मतलब दस में से अगर हम नौ बार बात करें तो ये मोमेंटम सक्सेसफुल नहीं होता है ब्रेकआउट के लिए या बाइंग के लिए, ठीक है। तो मैं मना नहीं कर रहा हूँ बाइंग करने के लिए, नेगेटिव नहीं बोल रहा हूँ, जस्ट अलर्ट कर रहा हूँ आपको। मैं तो बाइंग नहीं दूंगा, सिंपल सी बात है, मैं यहाँ पर बाइंग नहीं देने वाला हूँ आपको। अगर आपको बाइंग करना है तो आप कर सकते हो। मैं इसी में आपको चार्ट में एग्जाम्पल ये दिखा देता हूँ जो मैं अभी आपको बोल रहा हूँ, ठीक है। ये देख लो, यहाँ पर सेम चीज़ रहा, दो दिन का मोमेंटम हुआ। यहाँ पर देख लो एक डायरेक्टली बाइंग आया भाई पंद्रह बीस परसेंट का होगा, इसके बाद क्या हाल हुआ है वो देख लो, ठीक है। तो जब भी इस टाइप का मोमेंटम बने कहीं पर भी, ये आप मोमेंटम देख लो, दो तीन दिन का मोमेंटम रहा, फिर पूरा साइडवेज हो गया, बड़ा कैंडल बनाया, यहाँ पर साइडवेज हो गया। तो बहुत रेयर ऐसा होगा कि सपोर्ट से स्टॉक निकला है और फिर वो मोमेंटम दे गया है, ठीक है। कंटिन्यूशन में बीच में बन जाए वो एक अलग बात होती है, लेकिन सपोर्ट से कोई स्टॉक निकले और इस टाइप का मोमेंटम दे जाए वो बहुत कम होता है। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे ये, तो यहाँ पर कोई बड़ा कैंडल नहीं बना हुआ है, सारे छोटे छोटे कैंडल बने हुए हैं, अच्छे से ब्रेकआउट किया है। अगर यहाँ पर डायरेक्टली ये एक कैंडल के अंदर बड़ा सा मूव कर दे तो फिर वो उसके सस्टेन करने के चांसेस नहीं हो पाते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे ये वाला कैंडल था ये, तो ये तो फिर भी ठीक बनाया, लेकिन इसके बाद ब्रेकआउट के साथ ही इतना बड़ा इसने जो कैंडल बनाया, तो बस इसके बाद एक कैंडल इसने बनाया और फिर वहां से वो फॉल कर गया, साइडवेज गया, तब जाकर मोमेंटम दिया। तो इमीडिएटली अगर कोई मोमेंटम हो जाएगा इसके चांसेस बहुत कम है, क्योंकि बिल्कुल बेस से जा रहा है। सेम टाइप का मोमेंटम आपको टाटा एलेक्सी में देखने के लिए मिला था, मना किया था कि मत बाइंग करिएगा, एक डिप आएगा फिर बाय कर सकते हो। बजाज फाइनेंस सेम था, लेकिन बजाज फाइनेंस में बाद में अच्छा एंट्री मिल गया था तो मैंने एंट्री दिया था, वन इस टू टू भी कंप्लीट हुआ। इसके साथ भी सेम है, मैं अभी भी बोलूंगा कि ब्रेकआउट का वेट कर लो।
अगर 500 का लेवल ब्रेकआउट करके निकले तभी बाइंग के लिए प्लान करिएगा, ठीक है। और अगर इसी टाइप का मोमेंटम आपको दिखता है तो इंट्राडे में पहले आप एक या दो परसेंट का स्टॉप लॉस लेकर चलो। अगर सात आठ परसेंट इंट्राडे में ही मिल जाए तो अपने स्टॉप लॉस को सेव कर लो, अपनी पोजीशन को सेव कर लो, मतलब सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट बुक कर लो, ट्वेंटी या थर्टी परसेंट को आप तीन या चार परसेंट स्टॉप लॉस के साथ फिर कंटिन्यू वहां पर कर सकते हो। तो इस तरीके से कुछ अगर मैनेज कर सको तो बाइंग करने के लिए प्लान करिएगा, वो भी ब्रेकआउट के बाद, ना कि करंट लेवल पर, क्योंकि अभी भी इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो बॉटम से टॉप ही आया है, ब्रेकआउट नहीं हुआ है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो यहाँ पर ये ट्रैप भी कर सकता है और ऑलरेडी क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बाइंग कर भी लिया होगा। तो आगे ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.